श्रीपाद Aindra prabhu कौन है? मित्रों, श्रीपाद Aindra prabhu श्रील प्रभुपाद जी के अग्रणी शिष्य थे। श्रीपाद Aindra prabhu कोई साधारण व्यक्ति नहीं, बल्कि वो महाप्रभु के इटरनल एसोसिएट थे। काफी लोग Aindra प्रभु जी के बारे में नहीं जानते, पर आज हम इन सिद्ध संत के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। मित्रों, Aindra प्रभु जी का जन्म 1953 में अमेरिका के एक संगीतकार परिवार में हुआ था। क्योंकि Aindra prabhu नित्य सिद्ध वैष्णव थे, इस कारण वे बहुत कम उम्र में काफी वाद्य यंत्र सीख चुके थे। Aindra prabhu जब धीरे-धीरे बड़े हुए तो उनको श्रील प्रभुपाद जी की बुक मिली, जिसका नाम था बियॉन्ड बर्थ एंड डेथ। इसके बाद उनको कृष्ण बुक मिली। जैसे ही प्रभु जी ने कृष्ण बुक को पढ़ना स्टार्ट किया, वे उसी में मग्न हो गए और अपने अंदर उनको कृष्ण बलराम के धाम की लीलाएं दिखने लगी। इस कारण वे भाव विभोर हो गए। मित्रों, Aindra prabhu आरंभ से ही काफी ट्रांसेंडेंटल थे, पर उनकी पत्नी सनकी टाइप की थी। एक दिन Aindra prabhu जैसे ही घर के अंदर आए, उनकी पत्नी ने गुस्से में आकर किताब लेकर प्रभु जी के मुंह पे मार दिया। Aindra प्रभु जी ने जब उस बुक को देखा तो वो ईशोपनिषद थी, जिसको प्रभुपाद जी ने लिखा था। जैसे ही प्रभु जी ने इस किताब को पढ़ा, तुरंत उन्होंने घर छोड़ दिया और पास के इस्कॉन टेम्पल में ज्वाइन हो गए। प्रभु जी रोज मंदिर में विग्रहों की पूजा करते और बुक्स डिस्ट्रीब्यूशन करते थे। मित्रों, आपको विश्वास नहीं होगा, पर Aindra prabhu रोज ट्रक लेकर बाजार जाते थे और लगातार 8 घंटे तक कीर्तन करते थे। कोई भी नया व्यक्ति निरंतर 8 घंटे कीर्तन नहीं कर सकता, पर क्योंकि ये नित्य सिद्ध वैष्णव थे तो ये आराम से कर लेते थे। बाद में 1973 में इन्होंने श्रील प्रभुपाद जी से दीक्षा ली। पहले इनका नाम एडवर्ड स्ट्राइकर था, बाद में Aindra दास नाम पड़ा। श्रीपाद Aindra prabhu आरंभ से ही हरिनाम के प्रति बहुत पागल थे। वन टाइप वो हरिदास ठाकुर की तरह थे, जो सदैव हरिनाम जपते थे। Aindra prabhu रोज 8 या 12 घंटे कीर्तन करते थे और अपनी माला भी पूरी करते थे। इस कारण वे कृष्ण के अति नजदीक पहुंच गए। 1986 में वे वृंदावन आए और उनकी विरह और तेज हो गई। विरह में वे यमुना नदी में कूदने के लिए चल पड़े, पर मार्ग में ही उनको गुरु सेवा का स्मरण हो आया। मित्रों, 1975 में श्रील प्रभुपाद जी ने वृंदावन में कृष्ण बलराम मंदिर खोला था और वे 24 घंटा वहां पर कीर्तन चलाना चाहते थे, पर कई कारणों से वो विफल हो गया था। Aindra प्रभु जी को वो सेवा याद आ गई और वे मंदिर में वापस आ गए। 1986 से ही Aindra प्रभु जी ने मंदिर में 24 घंटे हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन आरंभ कर दिया। प्रारंभ में वे अकेले ही एक जगह बैठकर 24 घंटे कीर्तन कर देते थे। इनकी डिटर्मिनेशन देखकर बाकी भक्त भी इनका साथ देने लगे और शिफ्ट वाइज निरंतर कीर्तन चलने लगा। मित्रों, Aindra प्रभु जी का कीर्तन इतना पावरफुल होता था कि नास्तिक भी आकर कीर्तन करते हुए नाचने लगते थे। कई भक्तों ने केवल इस कीर्तन को सुना और वे भी भावावेश में आकर नाचने लगे। ऐसे श्रीपाद Aindra प्रभु के कीर्तन किसी को भी भाव विभोर कर देती थी। मित्रों, जैसे ही 24 घंटे कीर्तन की मंडली जब वेल एस्टेब्लिश हुई, तब से Aindra प्रभु जी ने 116 माला करना स्टार्ट कर दिया। प्रभु जी रोज 116 माला करते और करीब करीब 2-3 घंटे तक भक्तों के प्रश्नों का जवाब देते थे। मित्रों, Aindra प्रभु जी के पास 2000 से भी ज्यादा शालिग्राम शिलाएं थी। प्रभु जी रोज उनको तेल से मलते और उस पर चंदन लगाया करते थे। मित्रों, रात को जब सारे ब्रह्मचारी सो जाया करते थे, तब श्रीपाद Aindra प्रभु जी रात को ब्रह्मचारियों के सारे टॉयलेट साफ करते थे। ऐसे Aindra प्रभु जी बड़े विनम्र व्यक्ति थे। मित्रों, Aindra प्रभु जी की एक खास बात थी कि उन्होंने प्रभुपाद जी के सारे बुक्स पढ़ ली थी और वे रोज 4 घंटे भागवतम पर क्लास देते थे। प्रभुपाद जी ने 80 से भी ज्यादा किताबें लिखी हैं। Aindra प्रभु इतने बिजी शेड्यूल में भी किताबें पढ़ लिया करते थे। मित्रों, Aindra प्रभु जी को कुछ डीप रियलाइजेशन थी जो उन्होंने अपने आखिरी समय में बताई थी। वो गोलोक धाम के निकुंज में वीणा बजाने वाली गोपी हैं। मित्रों, इनको ये सारे रियलाइजेशन कैसे प्राप्त हुई, इसका वर्णन हम आगे करेंगे। मित्रों, श्रीपाद Aindra प्रभु हरिनाम के प्रति बहुत प्रेमी थे। वृंदावन में एक तांत्रिक रहा करता था जो Aindra प्रभु से बहुत ईर्ष्या करता था। एक दिन रात में उसने Aindra प्रभु को मारने के लिए काला जादू करना स्टार्ट किया। जब Aindra प्रभु सो रहे थे तब उन्होंने देखा कि बहुत सारी काली शक्तियां उनके पास आ रही हैं। तब Aindra प्रभु जी ने जोर से हरे कृष्ण महामंत्र बोलना स्टार्ट किया। तब एक चमत्कार हुआ। हरे कृष्ण महामंत्र बबल के रूप में Aindra प्रभु के शरीर से बाहर आई और प्रभु जी को पूरा ढक दिया। वो काली शक्तियां आती थी और बबल से टकराकर वापस चले जाती थी। ऐसे ही कुछ मिनटों तक चला और काली शक्तियां आनी बंद हो गई। तब वो बबल भी गायब हो गया और Aindra प्रभु को गाढ़ निद्रा आ गई। जब अगली सुबह Aindra प्रभु उठे तब एक ब्रह्मचारी भागते हुए आया और बोला, हे Aindra प्रभु, जो तांत्रिक आपसे ईर्ष्या करता था उसकी मृत्यु हो गई। ये देखकर Aindra प्रभु सब समझ गए। मित्रों, ऐसे कभी भी वैष्णव से ईर्ष्या, निंदा, द्वेष नहीं करना चाहिए। वैष्णव अपराधी को क्या-क्या दंड भुगतना पड़ता है, इसका उल्लेख स्कंद पुराण, भक्ति संदर्भ और हरि भक्ति विलास में आता है। मित्रों, 2009 में Aindra प्रभु जी भाव भक्ति कर रहे थे। उनकी तीव्र इच्छा थी कि उनका धाम में कौन सा स्वरूप है ये जानना। बेसिकली प्रभु जी अपना स्वरूप जानना चाह रहे थे। उन्होंने निताई गौरंग के चरणों का आलिंगन किया और बहुत देर तक प्रार्थना करते हुए रोने लगे। आखिर में उन्होंने रोते हुए श्रील प्रभुपाद जी से प्रार्थना की। तब साक्षात श्रील प्रभुपाद जी अपने दिव्य रूप में प्रकट हुए और उन्होंने Aindra प्रभु जी को स्वरूप सिद्धि प्रदान की। प्रभुपाद जी ने बताया कि धाम में उनका नाम क्या है, स्वरूप क्या है, वे किसके दास होंगे, उनका स्थान कौन सा होगा। ऐसे उनके 11 लक्षण बताए और वही अंतर्धान हो गए। अपना स्वरूप प्राप्त करने के बाद प्रभु जी भावावेश में रोने लगे और नाचने लगे। मित्रों, आप क्योंकि Aindra प्रभु प्रेम की अवस्था में पहुंच रहे थे, तब उन्होंने अपने अंत के लिए लीला रची। एक दिन रात में किसी कारणवश गैस लीक हो गया था और प्रभु जी दीप जलाने के लिए माचिस जलाया, तब आग को पकड़ने की वजह से गैस फट गया और वहां पे काला धुआं उठने लगा। तब Aindra प्रभु भागकर खिड़की खोलने गए, तभी उनके सामने निताई गौरंग प्रकट हुए। तब Aindra प्रभु जी ने उनको दंडवत प्रणाम किया। तब नित्यानंद जी ने उनका हाथ पकड़ा और धाम ले गए। ऐसे 2010 में प्रभु जी ने अपने देह को छोड़ दिया। अक्सर Aindra प्रभु सुबह 4 बजे तक आ जाया करते थे, पर अगली सुबह 5 बज गए पर Aindra प्रभु नहीं आए। ये देख के कुछ ब्रह्मचारी उनके रूम में गए। बहुत देर तक आवाज लगाई और दरवाजा खटखटाया, पर कुछ भी सिग्नल नहीं मिला। तब कुछ ब्रह्मचारी साहस करके खिड़की तोड़कर अंदर गए। तब उन्होंने देखा कि रूम में सिर्फ धुआं धुआं है और Aindra प्रभु निताई गौरंग के मूर्ति के सामने दंडवत प्रणाम की मुद्रा में पड़े हैं। तब ब्रह्मचारी घबरा गए और Aindra प्रभु को उठाने की कोशिश की, पर Aindra प्रभु नहीं उठे। फाइनली सारी परीक्षाओं के बाद पता चला कि Aindra प्रभु शरीर छोड़ चुके हैं। तब सारे ब्रह्मचारी बहुत रोने लगे। ऐसे Aindra प्रभु जी ने बहुत दिव्य तरीके से अपना शरीर छोड़ दिया और वे धाम चले गए। मित्रों, आपने इन माता जी को यूट्यूब में अवश्य देखा होगा। ये भी एक बहुत अच्छी कृष्ण भक्त है जो इस्कॉन से जुड़ी हुई है। ये घटना Aindra प्रभु जी के डिपार्चर से ठीक 12 साल बाद घटित हुई थी। ये माता जी वृंदावन जाना चाहती थी, पर उनके माँ-बाप नहीं मान रहे थे। सुबह इस विषय पर माता जी ने अपने पेरेंट्स से झगड़ा किया था, पर क्योंकि पेरेंट्स वृंदावन जाने के लिए परमिशन नहीं दिए, इसलिए माता जी काफी डिप्रेस्ड हो गई और अपने रूम में आ गई। रूम में आने के बाद उन्होंने पूरे दिल से श्रीपाद Aindra प्रभु जी से प्रार्थना की कि वे उनके पेरेंट्स का मन बदल दे। मित्रों, इस प्रार्थना के तुरंत बाद रात को उनके पिताजी कमरे में आए और बोले, हे बेटी, तुम वृंदावन जा सकती हो। अपने पेरेंट्स का मन बदला हुआ देखकर ये माताजी बहुत खुश हो गई और बार-बार Aindra प्रभु जी को धन्यवाद देने लगी। ऐसे Aindra प्रभु जी धाम में होते हुए भी आज भी उनकी उपस्थिति हम अनुभव कर सकते हैं। Aindra प्रभु जी एक नित्य सिद्ध वैष्णव थे। उनको स्वरूप सिद्धि प्राप्त होना ये बस एक लीला मात्र थी। All glories to Srila Prabhupada and all glories to Sripad Aindra prabhu. तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्णा।